नमस्कार दोस्तों दोस्तों क्या आपको पता है केदारनाथ की सफ़र में एक बड़ा बदलाव की शुरुआत हो चुका है? जी हाँ दोस्तों, पर्वतमाला परियोजना के अंतर्गत अब Gaurikund से केदारनाथ धाम तक का सफ़र आठ घंटे की बजाय सिर्फ तीस मिनट में पूरा करने का सपना साकार होने जा रहा है। दोस्तों, हर साल उत्तराखंड में लाखों श्रद्धालु और टूरिस्ट आते हैं और कई श्रद्धालुओं के लिए ये सफ़र पूरा करना मुमकिन नहीं हो पाता है, खास करके बच्चे और बूढ़े, जिनके लिए ये कठिन यात्रा पूरा करना मुमकिन नहीं हो पाता है। पर दोस्तों, अब इस रोपवे परियोजना से हर रोज छत्तीस हजार यात्री बाबा केदार के दर्शन कर पाएंगे। दोस्तों, NHAI ने शुरू किया है ये काम, जो आज देश भर के श्रद्धालुओं और पर्यटकों के लिए एक नया रास्ता खोल सकता है। Gaurikund एक पवित्र स्थल है। यहाँ से शुरू होती है वो धार्मिक यात्रा जो केदारनाथ धाम तक जाती है और यहीं से शुरू होती है वो यात्रा जिसमें श्रद्धालु केदारनाथ के दर्शन करने निकलते हैं और ये यात्रा उनके लिए एक आध्यात्मिक अनुभव है। और अब इस सफ़र को आसान बनाने के लिए 9.7 किलोमीटर लंबा रोपवे परियोजना का काम शुरू हो चुका है। दोस्तों, इस रोपवे को तीन हज़ार पाँच सौ तिरासी मीटर की ऊंचाई पर बनाया जाएगा। दोस्तों, इस Ropeway project में मोनोकेबल डिटैचेबल गोंडोला और थ्री केबल डिटैचेबल गोंडोला जैसे तकनीक का उपयोग किया जाएगा, जो दुनिया में बेहद सुरक्षित माना जाता है। और इस Ropeway project की कुल चार स्टेशन होंगे, Gaurikund, चिरबासा, लिंचोली और केदारनाथ। दोस्तों, इस Ropeway project को बनाने में अनुमानित 1026 करोड़ रुपए का खर्च किया जाएगा। दोस्तों, ये Ropeway project ना सिर्फ धार्मिक यात्राओं को आसान बनाएगा, बल्कि उत्तराखंड की इस पावन भूमि पर पर्यटनों को भी बढ़ावा देगा। और इस नए Ropeway project के साथ हमें आशा है कि उत्तराखंड के धार्मिक और पर्यटन क्षेत्र में विकास होगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।